वंदे मातरम बाल दोस्तों, आज हम पाठ नौ, ममता कहानी की स्वाध्याय पोथी पढ़ेंगे। स्वाध्याय पोथी का पहला प्रश्न है, प्रश्नों के उत्तर के लिए उचित विकल्प चुनकर विकल्प का क्रम चौरस में लिखिए। पहला, मंत्री चूड़ामणि की दुहिता का नाम क्या था? तो बी, ममता। दूसरा, ममता द्वारा उत्कोच न स्वीकारने पर चूड़ामणि ने उसे क्या कहा? तो ए, मूर्ख। तीसरा, रोहतास दुर्ग के मंत्री का नाम क्या था? तो सी, चूड़ामणि। चौथा, मंत्री चूड़ामणि के पीछे कितने सेवक चांदी के बड़े थाल लिए खड़े थे? तो बी, दस। पांचवा, ममता ने किस धर्म का पालन किया? तो डी, अतिथि। छठा, ममता छिपने के लिए कहाँ चली गई? तो मृगदाव, बी। प्रश्न दो, कोष्टक में दिए गए शब्दों में से उचित शब्द चुनकर रिक्त स्थानों की पूर्ति कीजिए। पहला, ममता रोहतास दुर्ग के मंत्री चूड़ामणि की एकमात्र दुहिता थी, रोहतास। दूसरा, ममता की झोपड़ी के स्थान पर एक खलजगिया मंदिर बना तो अष्टकोण। तीसरा, श्रवण का खलजगिया उस सुनहरी संध्या में विकीर्ण होने लगा हो, होने लगा तो पीलापन। चौथा, ममता के प्राण पंखेरु खलजगिया में उड़ गए तो अनंत। प्रश्न ત્રણ, निम्नलिखित विधान के सामने सही और गलत विधान के सामने गलत का चिन्ह कीजिए। पहला, शेर शाह के सैनिकों ने चूड़ामणि की हत्या कर दी तो सही। दूसरा, शेर शाह के सैनिकों ने ममता को कैद कर लिया तो गलत। तीसरा, ममता ने हुमायूं को अपनी झोपड़ी में आश्रय दिया तो सही। चौथा, अकबर ने ममता की याद में अष्टकोण मंदिर बनवाया तो गलत। प्रश्न चार, निम्नलिखित शब्दों के पर्यायवाची शब्द लिखिए। पहला, क्रूर यानी के निर्दयी। दूसरा, प्रांत यानी के प्रदेश। छल यानी के कपट। दुहिता यानी के पुत्री। दुर्ग यानी के किला। जीर्ण यानी के पुराना। उत्कोच यानी के रिश्वत। विकल यानी के बेचैन। जीर्ण यानी के जर्जरित। प्रश्न नंबर पाँच, निम्नलिखित शब्दों के विलोम शब्द लिखिए। संभव तो असंभव, मान अपमान, घृणा प्रेम, प्राचीन, अर्वाचीन, विशाल, छोटा, शत्रु, मित्र, प्रारंभ, अंत, स्वच्छ, अस्वच्छ, अर्थ, अनर्थ। प्रश्न नंबर छ, निम्नलिखित वाक्य को निर्देश करके निर्देश के अनुसार भिन्न भिन्न कालों में परिवर्तन कीजिए। तो पहला, सुबह होने पर हिना अपने बेटों के साथ लेकर उद्यान में गई। तो सुबह होने पर हिना अपने बेटों को साथ लेकर उद्यान में जाएगी। दूसरा, प्रिया का गृह कार्य जल्दी समाप्त हो गया। तो प्रिया का गृह कार्य जल्दी समाप्त हो जाएगा। तीसरा, हर्ष आज उपवास करेगा। तो हर्ष ने आज उपवास किया। चौथा, तेनालीराम के बारे में अनेक कहानियाँ प्रचलित है। तो तेनालीरामा के बारे में अनेक कहानियाँ प्रचलित थी। पांचवा, मनोज अक्सर जागता रहता था। तो मनोज अक्सर जागता रहता है। आगे का प्रश्न सात, निम्नलिखित शब्दों के अर्थ देकर वाक्य में प्रयोग कीजिए। पहलू, वेदना यानी के दर्द, पीड़ा। तो डॉक्टर साहब की दवाई से मेरी वेदना कम हो गई। दूसरा, उत्कोच यानी के रिश्वत। हमें उत्कोच लेने वालों के खिलाफ शिकायत करनी चाहिए। तीसरा, जीर्ण यानी के पुराना, फटा। हमारे हमारे देश में कई ऐतिहासिक हमारे आज जीर्ण अवस्था में है। चौथा, आतताई यानी के अत्याचारी। हमें आतताइयों से डरना नहीं चाहिए। दुहिता यानी के पुत्री। शकुंतला मेनका की दुहिता थी। प्रश्न नंबर आठ, निम्नलिखित मुहावरों के अर्थ देकर वाक्य में प्रयोग कीजिए। पहलू, तलवारें खींचना यानी कि लड़ने के लिए तैयार होना। वाक्य, पुराने जमाने में छोटी छोटी बातों पर तलवारें खींची जाती थी। दूसरा, गला सूखना यानी कि प्यास लगना। तेज धूप में चलते चलते मेरा गला सूख गया। तीसरा, होठ काटना यानी कि क्रोध व्यक्त करना। लोगों की बेतुकी बात सुनकर मुझ उसने अपना होठ काट लिया। चौथा, बाट बढ़ना यानी कि झगड़ा होना। पति पत्नी में बात बढ़ गई तो तलाक की नौबत आ गई। पांचवा, हृदय धक धक करना यानी कि घबराना। शेर को नजदीक आता देख उसका हृदय धक धक करने लगा। नौवां, नीचे दिए गए शब्दों में से संज्ञा, सर्वनाम और विशेषण पहचान कर लिखिए। तो संज्ञा हिमालय है, बड़ौदा, सपना, साबरमती और गुजरात। वैसे सर्वनाम मुझे और तुम्हें। विशेषण खट्टा, सुंदर, बड़ा और होशियार।
प्रश्न नंबर दस, निम्नलिखित प्रश्नों के उत्तर एक दो वाक्यों में लिखिए। तो पहला, ममता की झोपड़ी में आश्रय मांगने कौन आया? तो चौसा चौसा के युद्ध में शेरशाह से विपन्न होकर शहंशाह हुमायूं आश्रय मांगने के लिए ममता की झोपड़ी में आया। दूसरा, ममता कौन थी? तो ममता रोहतास दुर्ग के मंत्री चूड़ामणि की एकमात्र विधवा पुत्री थी। तीसरा, डोलियों में छिपकर कौन आए थे? तो डोलियों में छिपकर महिलाओं के वेश में पठान के सैनिक आए थे। चौथा, ममता ने स्वर्ण राशि का स्वीकार क्यों नहीं किया? तो ममता ने स्वर्ण राशि का स्वीकार नहीं किया क्योंकि वह उसे अर्थ नहीं अनर्थ लगा। पांचवा, ममता हुमायूं के सैनिकों से बचने के लिए कहाँ छिप गई? तो ममता हुमायूं के सैनिकों से बचने के लिए जंगल में मृगदाव में छिप गई। छठा, रोहतास दुर्ग से निकलकर ममता ने कहाँ आश्रय लिया? तो रोहतास दुर्ग से निकलकर ममता ने काशी के उत्तर में स्थित एक पुराने स्तूप स्तूप के खंडर में आश्रय लिया। सातवां प्रश्न, ममता ने किस धर्म का पालन किया? तो ममता ने अतिथि सत्कार धर्म का पालन किया। आठवां, हुमायूं किससे विपन्न होकर रक्षा चाहता है? तो हुमायूं शहंशाह से शहंशाह से विपन्न होकर रक्षा चाहता है। ग्यारहवा, निम्नलिखित प्रश्नों के उत्तर दो तीन प्रश्न वाक्यों में लिखिए। पहला, ममता को प्रत्येक लड़ने वाले सैनिक से नफरत क्यों थी? तो विधर्मी शहर शेरशाह के अत्याचारी सैनिकों ने ममता के पिताजी की हत्या कर दी थी, इसी कारण ममता को प्रत्येक लड़ने वाले सैनिक से नफरत थी। दूसरा, मंत्री चूड़ामणि क्यों व्यथित थे? तो मंत्री चूड़ामणि की एकमात्र स्नेह पालिता पुत्री ममता विधवा थी। वे अपनी पुत्री के काम पुत्री के लिए चाहकर भी कुछ नहीं कर पाए पा रहे थे। इस इसी चिंता के कारण मंत्री चूड़ामणि व्यथित थे। तीसरा प्रश्न, किस बात से पता चलता है कि ममता सबके सुख दुख की सहभागिनी थी? तो ममता जब वृद्ध हो गई और मृत्यु की प्रतीक्षा कर रही थी, तब गांव के को दो तीन स्त्रियां उसे घर घर बैठ उसके घर बैठी थी। इस बात से पता चलता है कि ममता सबसे सुख दुख की सहभागिनी थी। प्रश्न चार, ऊँट कोच के बारे में पिता और पुत्री के दृष्टिकोण में क्या अंतर था? तो ऊँट कोच के बारे में पिता का मंतव्य था कि वह आपत्ति के समय पुत्री को काम आएगा। पुत्री को दृष्टिकोण से पिता द्वारा लिया गया ऊँट कोच एक ब्राह्मण के लिए अनर्थ है। पांचवा, घोड़े पर सवार होते हुए पथिक ने मिर्जा से क्या कहा? तो घोड़े पर सवार होकर पथिक ने मिर्जा से कहा कि मैं उस स्त्री को कुछ दे न सका, इसलिए यहाँ एक पक्का मकान बनवा देना चाहिए, क्योंकि विपत्ति के समय मैंने यहाँ आश्रय लिया था। छठा, अष्टकोण मंदिर के के शिलालेख पर क्या लिखा था? तो अष्टकोण मंदिर के मंदिर के शिलालेख पर ये लिखा वाक्य लिखा लिखे थे कि सातों देशों के नरेश हुमायूं ने एक दिन यहाँ विश्राम किया था। उनके पुटा, पुत्र अकबर ने उनकी स्मृति में यह विशाल गगनचुंबी मंदिर बनवाया। प्रश्न बारह, निम्नलिखित प्रश्नों के उत्तर सविस्तार लिखिए। तो पहला, प्रसाद जी ने ईंटों के ढेर में बिखरी हुई भारतीय शिल्प की विभूति किसे कहा है? तो काशी के उत्तर में धर्मचक्र विहार है। इन विहारों को मौर्यों और गुप्त सम्राट ने बनाया था। वह उनकी कीर्ति के प्रतीक थे, परंतु अब यहाँ खंडर बन गए थे। उन भवनों के शिखर खंडित हो गए थे और अब वहाँ घास उग गया घास उगाए थे। ऐसी हालत में भी वह टूटी दीवारों और ईंटों में भारतीय शिल्पकला की भव्य झलक देखी जा सकती थी। इसे ही प्रसाद जी ने ईंटों के ढेर में बिखरी हुई भारतीय शिल्प की विभूति कहा है। दूसरा प्रश्न, हुमायूं के आदेश का पालन किस प्रकार हुआ, वह सही था या गलत? तो हुमायूं ने विपत्ति के समय में ममता के घर में आश्रय लिया था। इस कारण उसने अपने सैनिक को आदेश दिया था कि ममता के लिए एक पक्का घर बनवा दे। हुमायूं के इस आदेश के पालन के स्थान पर जब उनका पुत्र अकबर बादशाह बना तो उसे ममता के घर के स्थान पर एक अष्टकोण मंदिर बनाया, जिस जिसमें अकबर ने अपना और अपने पिता का नाम लिखा और ममता का कहीं उल्लेख तक नहीं किया। सचमुच मेरे मत से अकबर ने जिस प्रकार हुमायूं को आदेश का पालन किया वह गलत था। प्रश्न तीन, अकबर ने अष्टकोण मंदिर कब और कहाँ बनवाया? तो चौसा के युद्ध में शेरशाह ने हंस कर भयभीत होकर हार कर भयभीत भयभीत होकर रात में अपनी झोपड़ी में आश्रय दिया था। उसकी उदार उदारता के कारण हुमायूं के प्राणों की रक्षा हुई थी। हुमायूं ने वापस लौटते समय झोपड़ी के स्थान पर नया घर बनवाने का आदेश दिया था। हुमायूं की मृत्यु के बाद जब उनका पुत्र अकबर बादशाह बना तो उसने ममता के घर के स्थान पर एक अष्टकोण मंदिर बनवाया। यह मंदिर अकबर ने अपने पिता की याद में सैतालीस वर्ष बाद बनवाया था। चौथा प्रश्न, ममता का चरित्र चित्रण कीजिए। तो ममता रोहतास दुर्ग के मंत्री चूड़ामणि की पुत्री थी। वह एक विधवा ब्राह्मण युवती थी। ममता को धन की कोई लालच नहीं थी। उसके पिता जब उठको स्व स्वरूप स्वर्ण जाते, स्वर्ण लाते हैं तो ममता उसे ठुकरा देती है। ममता को ब्राह्मण धर्म और हिंदू धर्म पर पूर्ण विश्वास है। ममता प्रतिदिन गीता का पाठ करती थी। अतिथि को अतिथि को आश्रय देना ये वह अपना धर्म समझती है। ममता हमेशा दुखी व्यक्ति की मदद करने के लिए तैयार रहती थी। इसी कारण कहा, कहा वह गांव की स्त्रियां में लोकप्रिय बन गई थी। प्रश्न नंबर तेरह, चित्र के आधार पर कहानी लिखे। चित्र दिए गए हैं, उससे हमें कहानी लिखनी है। तो पुराने समय में आज की तरह आने जाने का ने तथा मुसाफरी करने के साधन नहीं थी। साधारण लोग पैदल ही यात्रा करते थे। उन्हीं दिनों की यह घटना है। एक बूढ़ी औरत लकड़ी टेकती हुई किसी काम के दूसरे गांव जा रही थी। गर्मी के दिन में दोपहर होते ही धूप हो गई। बूढ़ी औरत को खूब प्यास लगी। थकावट और प्यास के कारण वह आगे न चल पाई और रास्ते के किनारे एक पेड़ के नीचे बैठ गई। आते जाते लोगों से वह पानी मांगती थी, पर उसे प्यासी बुढ़िया पर किसी को तरस नहीं आया। एक बालक ने उस बुढ़िया की आवाज़ सुनी। उसका घर पास में ही था। वह दौड़ कर घर से लौट कर भर लोटा भरकर पानी ले आया। बुढ़िया ने पानी पिया, उसकी जान में जान आई। बालक आग्रह करके बुढ़िया को अपने घर ले गया और चारपाई पर बिठाया। बुढ़िया को बहुत आराम मिला। उसने लड़के को अपनी बाहों में ले लिया और बोली, तू सचमुच बहुत अच्छा बच्चा है। नीचे शरीर के कुछ अंगों के चित्र दिए गए हैं। प्रत्येक अंग में से संबंधित दो मुहावरे अर्थ सहित लिखकर वाक्य में प्रयोग कीजिए। तो आंखों का तारा तो बहुत प्यारा, तो मेरी मेरा बेटा मेरी आंखों का तारा है। એવી રીતના आंखें फेरना यानी कि उपेक्षा करना। समय बुरा आने पर मित्र भी आंखें फेर लेते हैं। कान देना यानी कि ध्यान से सुनना। कृपया आप कान देकर मेरी बातें सुने। कान खड़े करना, सावधान होना। कान खड़े करना यानी कि सावधान होना। गोली की आवाज़ सुनते ही हिरन के का, कान खड़े हो गए। सिर पकड़कर सिर पकड़कर बैठना यानी कि पछताना। मौके का फायदा ना उठाने वाले वाले अंत में सिर पकड़कर सिर पकड़कर बैठते हैं। दूसरा, सिर उठाना यानी कि बातचीत करना। सिर उठाना यानी कि बगावत करना। तो वाक्य, राजा कमजोर हो तो हर कोई सिर उठाने लगता है। प्रश्न नंबर आगे का, हाथ मलना यानी कि पछताना। तो अवसर चूक गए तो हाथ मलते रहेंगे। आगे का, हाथ फैलाना यानी कि मदद मांगना। हे ईश्वर, मुझे कभी किसी के सामने हाथ न फैलाना पड़े। तो बाल दोस्तों, यहीं पर हमारा स्वाध्याय पोथी खत्म होती है। अस्तु।